नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज का हमारा विषय है कि शनि क्षेत्र, भाग्य के क्षेत्र पर पाए जाने वाले कुछ शुभ चिन्हों के विषय में। कि शनि क्षेत्र पे अक्सर ऐसे चिन्ह पाए जाते हैं। ये तीन रेखा जो है सभी जातक के हथेली में तो पाए जाते हैं, ये तो तय है, जिसमें से एक हृदय रेखा, ये मस्तिष्क रेखा, ये आयु रेखा। आयु रेखा आपकी पतली और स्पष्ट हो, ध्यान दे, सबसे पहले सर्वप्रथम आयु रेखा पतली और स्पष्ट हो, ये पूर्ण हो तो आपको सब चीज़ का पूर्ण फल मिलेगा, आपको भाग्य का पूर्ण फल मिलेगा, आपके शुभ चिन्ह का फल मिलेगा। तो जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, कृपया सब्सक्राइब कर लें। ये हमारी मध्यमा उंगली है, मध्यमा के नीचे ये शनि का क्षेत्र होता है जो भाग्य का क्षेत्र कहलाता है। इस भाग्य के क्षेत्र पर अगर कुछ इस प्रकार के चिन्ह हैं, ऐसे चिन्ह हैं, जैसे मान लिया जाए इस प्रकार के एक चिन्ह होते हैं जिसे लोग नक्षत्र का चिन्ह भी कहते हैं, स्टार का चिन्ह कहते हैं, इस प्रकार का चिन्ह है, इसको इस प्रकार से जैसे लगे कि इससे प्रकाश निकल रहा है, इस प्रकार से या फिर इस प्रकार से मैं चिन्ह, ऐसा चिन्ह, कुछ ऐसा चिन्ह जो स्टार लगे, मैं स्टार मत करने का अर्थ है तारा, तारा जैसे प्रकाशमान होता है ना, उस प्रकार से कोई बिंदु है उससे प्रकाश सा निकलते हुए इस प्रकार से, जिसे नक्षत्र का चिन्ह या स्टार का चिन्ह, इस प्रकार से अगर चिन्ह आपके भाग्य के क्षेत्र पर पाया जाता है तो भाग्य पे क्षेत्र पर ये शुभ फल को बढ़ा देता है, शनि पर्वत के शुभ फल को बढ़ा देता है। अपने यहाँ के जो सामुद्रिक शास्त्र है उस शास्त्र में स्पष्ट कहा गया है इसके विषय में कि शनि पर्वत पर अगर नक्षत्र या तारे का चिन्ह हो तो ऐसे जातक जो है इनका भाग्योदय अति शीघ्र हो जाता है, मतलब कम उम्र में, कम एज में इनका जो है भाग्योदय हो जाता है। मतलब ये अपने पाँव पे खड़े होते हैं और ये अपने खुद के भाग्य के बल पर कार्य करना शुरू कर देते हैं, तो इनका कम उम्र में जो है भाग्योदय हो जाता है और ये अपने लक्ष्य की ओर लगा, लगातार चलते रहते हैं। मतलब ये हमेशा धीरे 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 आगे बढ़ते चले जाते हैं, मतलब समय के साथ इनकी प्रगति लगातार होते रहती है। इनके जीवन में इनको पूर्णतः मान प्रतिष्ठा के साथ साथ धन की भी धन की अत्यधिक प्राप्ति, चूँकि ये शनि क्षेत्र है तो यहाँ धन की तो प्राप्ति होना तय है, उसके साथ साथ जो है सम्मान, मान सम्मान, यश प्रतिष्ठा सब कुछ मिलता है। तो ये एक चिन्ह होते हैं जो सब कुछ दिला देते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि आपकी आयु रेखा अच्छी होनी चाहिए, आयु रेखा आपकी स्पष्ट हो और अच्छी हो। चूँकि अगर आपकी आयु रेखा ही अच्छी नहीं है तो फिर अच्छे भाग्य का क्या फल, अच्छी सूर्य रेखा क्या फल दे देगा।
अच्छा भाग्य रेखा क्या फल दे देगा? आपके पास गाड़ी, बंगला, घर सब कुछ है, लेकिन आपकी आयु अगर अच्छी नहीं है, आपका स्वास्थ्य अगर अच्छा नहीं है तो सब कुछ बेकार है। इसलिए अच्छी आयु रेखा होनी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आवश्यक है कि आपकी आयु रेखा स्पष्ट हो, किसी तरह का इस पर नकारात्मक चिन्ह नहीं हो, कट छट नहीं हो, तो ये सर्वोत्तम मानी जाती है। अच्छी आयु रेखा होने के बाद ही सभी रेखाएं अच्छे फल देते हैं। तो आज के अंक में यही था शुभ चिन्ह, दो शुभ चिन्हों के विषय में। मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें।